bhoot aur chudail के school में आना मना है।
<laughs> बहुत हो गया तुम लोगों का, बहुत शोर मचाने लगे हो। चुपचाप खड़े हो जाओ, आज तुम सबकी खैर नहीं। मंजू जल्दी बता, किसने पहले शोर मचाया?
नहीं नहीं मंजू प्लीज। अ, वो वो मैम ही, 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 हितिक मैम शोर मचा रहा था कि आज मैम school में नहीं आई पढ़ाने, चलो सब खेलते हैं। फिर मैम सारे बच्चे शोर मचाने लगे। सॉरी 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 मैम।
क्या सॉरी? तुम लोग मुझे बेवकूफ समझते हो? आज देखो तुम्हारा रिमांड निकालूंगी मैं। और मंजू तू आ गया, तुझे क्या लगता है मैंने तुझे शोर मचाते हुए नहीं देखा? तू सबके बारे में बताएगी तो तुझे छोड़ दूंगी? नहीं, तू थोड़ा कम पिटेगी पर सजा तो मिलेगी ही।
नहीं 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 मैम, अब नहीं करूंगी मैं शोर।
चुड़ैल रोशनी उसकी एक बात नहीं सुनती और मंजू को पटक पटक कर मारती है। ये देख और भी भूतिया बच्चे डरने लग जाते हैं। फिर चुड़ैल सबकी सीट पर जाकर उन्हें स्केल से मारती है।
रश्मि, निखिल, तुम भी बहुत शोर मचा रहे थे, आगे आ हाथ करो। हाँ।
नहीं मैम, नहीं मैम, अब से ऐसा नहीं करेंगे।
अच्छा तो ये ले, ये ले, जो ऐसे रोकर दिखाएगा उसे तो मैं ज्यादा पीटूंगी। और रश्मि तू भी ले।
आ! मैम।
सब बच्चों को chudail teacher बहुत मारती है।
चलो बहुत रोना धोना हो गया, अब इंग्लिश की बुक निकालो और जिसने ओरल टेस्ट नहीं दिया या गलत आंसर बताए वो तो फिर पिटेगा, क्योंकि तुम जानते हो मुझे सिर्फ पढ़ते हुए बच्चे अच्छे लगते हैं। जी मैम।
जी मैम।
और ये क्या, क्लास में इतने कम बच्चे क्यों हैं? जाओ जाकर और बच्चों को लेकर आओ जो खेल कूद करते हैं, पढ़ाई नहीं करते। मंजू, हितिक, तुम लेकर आओ।
फिर दोनों भूतिया बच्चे बाहर जाकर एक सोते हुए बच्चे को उठा लेते हैं और जो रात में फोन चलाकर गेम खेल रहे थे उन्हें दोनों भूतिया बच्चे पकड़कर ले आते हैं।
आ, छोड़ो छोड़ो, हमें छोड़ो, तुम कितने डरावने बच्चे हो, कहाँ लेकर जा रहे हो हमें?
हाँ हाँ छोड़ो। हाँ, फोन चलाओगे तो यही होगा, इसीलिए school में तुम्हें ले आए हैं ताकि पढ़ो। मैम ये रहे उनके फोन गेम खेल रहे थे घर बैठकर।
ओहो, एंड्रॉयड फोन में ऑनलाइन गेमिंग बड़े अच्छे से खेल रहे हैं, कलर्स वगैरह आते हैं। सुनाना जरा स्पेलिंग।
अब, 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 लाल, ल, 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 एल ए ए एल लाल।
अच्छा लाल, बेटा तुझे मार मार के लाल कर दूंगी। इंग्लिश में सुना।
वो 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 ब्लू, बी एल यू ई बालू।
ये सुन चुड़ैल उसे अपने जादू से हवा में लटका देती है।
आ, मैम चुड़ैल मैम छोड़ दो हमें, सुनाई तो है आपको स्पेलिंग।
अच्छा बेटे, गेम तो बहुत चला रहा था, पढ़ाई करनी नहीं आती। अब देखो तुम्हें कितना होशियार बनाऊँगी यहाँ रात में पढ़ाकर। क्या नाम है तेरा?
श, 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 शिव है मैम।
और तुम दोनों का?
My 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 name is Abir Sharma और ये रा रा, रा राखी है। हाँ मैम, हम दोनों अब शैतानी नहीं करेंगे। मुझे सारे कलर्स नेम आते हैं, मैं आपको सुनाऊं? R E D red, B L A C K black, black माने काला।
अरे वाह, तुम तो बड़ी होशियार बच्ची निकली। गुड, जाओ बैठ जाओ तुम दोनों और सारे बच्चे कलर्स नेम याद करो।
तभी सीटी बजाता हुआ bhootiya_teacher अमन आता है।
और रोशनी मैडम, क्या हो रहा है? बच्चे पढ़ रहे हैं या नहीं? मुझे पीटी भी करवानी है, फिजिकल हेल्थ भी तो जरूरी है।
हाँ हाँ बिल्कुल, फिजिकल हेल्थ तो इनकी मार खाकर बन जाती है आधी, फिर भी ले जाइए, गेम भी खिला देना।
हम्म, अभी एक बज रहा है, एक घंटे का पीटी करवाता हूँ, फिर आप इनके बाकी सब्जेक्ट भी पूरे करवाना।
जी बिल्कुल सर। चलो सारे बच्चे लाइन लगाकर प्लेग्राउंड में पहुंचो, कोई धक्का मुक्की नहीं, वरना धक्का मुक्की के बदले मार दूँगी।
सारे बच्चे टाइगर प्लेग्राउंड में पहुँचते हैं और bhootiya_teacher उन्हें एक्सरसाइज करवाता है। जो नहीं करता bhootiya_teacher उसका हाथ मोड़ देता है।
अब सही है, हाथ नहीं मुड़ रहा था ना, अब मोड़ ही दिया।
आ, सर सर हमें छोड़ दीजिए, ठीक कर दो मेरा हाथ, अब अब सही से करूँगा।
गुड, चलो गेम का टाइम हो गया है, क्या खेलें? हाँ, वॉलीबॉल सही रहेगा। किसकी बॉल बनाऊँ? हाँ, इसे बनाता हूँ।
bhootiya_teacher एक बच्चे की गर्दन उड़ा देता है। ये देख सारे बच्चे डर जाते हैं।
आ, स, स, सर आपने इसे क्यों मार दिया?
क्योंकि ये बच्चा हमेशा टेस्ट में जीरो मार्क्स लाता था और बोल भी तो नहीं पाता था। चलो अब खेलना स्टार्ट करते हैं।
डरकर सारे बच्चे उस बच्चे के सिर से वॉलीबॉल खेलने लगते हैं। आधी रात में बच्चों का शोर सुन स्कूल के पास वाले घर से बबलू आता है।
अरे अरे ये क्या, इतने सारे बच्चे स्कूल में क्या कर रहे हैं? आ, भूत भूत बचाओ कोई।
ओहो, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे स्कूल में आने की? तुझे पता नहीं है क्या, भूत और चुड़ैलों के स्कूल में आना मना है? अब तू गया।
बच्चों की आँखों के सामने भूत उस इंसान को मार डालता है।
आ, मुझे बहुत डर लग रहा है, ये कैसा bhootiya school है?
ओहो, पहले आता इसका ही वॉलीबॉल बनाकर खेलते, खाम खा मेरा एक स्टूडेंट कम हो गया।
ऐसे ही दिन गुजरते हैं। भूत और चुड़ैल मिलकर बच्चों को पढ़ाते थे और जो बच्चा नहीं पढ़ता था उसको सजा के तौर पर कभी हवा में पटकते थे तो कभी पंखे पर लटका दिया करते थे। साथ ही एक बार फिर चुड़ैल किसी इंसानी बच्चे को पकड़कर बाहर से स्कूल में लाती है तो उसके माता पिता अपने बच्चों के पास आते हैं।
ए चुड़ैल, अरे चुड़ैल, छोड़ मेरी बेटी को। क्यों क्यों उसे लेकर आई है तू? वो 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 तुम्हारे स्कूल में नहीं पढ़ेगी। मेरी बेटी इंटेलिजेंट है।
अच्छा तो क्या पढ़ाई छोड़ देगी? ऐसे तो और पढ़ना चाहिए, पर तू मेरे स्कूल में कैसे आई जानती नहीं। स्कूल में आना मना है, अभी बच्चों के पढ़ने का समय है। तेरी बेटी को मैं वापस भेज देती, पर अब तू ही वापस नहीं जा पाएगी।
आ, नहीं नहीं मेरी माँ को कुछ मत करो।
उस चुड़ैल को बिल्कुल तरस नहीं आता और वो उसके माँ बाप को मार देती है, फिर बच्चों को पढ़ाती है।
चलो, मैंने सबकी कॉपी चेक कर लूँ। अच्छा काम कर रहे हो, अब हिंदी की बुक निकालो और पर्यायवाची याद करो।
जी मैम।
बच्चों के पढ़ने के बाद भूतनी टीचर उनका टेस्ट लेती है तो सब बच्चे अच्छे मार्क्स लाते हैं।
वेरी गुड, तुम लोगों की बहुत अच्छी स्टडी हुई है। इस बार क्लैपिंग करो अब अपने लिए। देखा मेरे डराने का नतीजा।
सभी बच्चे ताली बजाने लगते हैं और भूत उन्हें फ्रूटी देता है।
ये लो, इसे पियो। आज हम दोनों तुम सबके रिज़ल्ट से बहुत खुश हैं।
सर सर, सर आपकी वजह से हम पढ़ पाए, उसके लिए थैंक यू सर. क्या आपसे एक बात पूछ सकते हैं? आप लोग रात में भूतिया बच्चे और हमें पकड़कर क्यों पढ़ाते हैं?
हाँ सर ऐसी क्या वजह है?
ऐसा ही है तो सुनो, आज मैं तुम्हें बता ही देती हूँ। पिछले साल की बात है, हम दोनों को पढ़ाने का बहुत मन था, पर एक स्कूल से हमें निकाल दिया जाता है।
रोशनी, ये तो बहुत ही बुरी बात है। हमारे स्कूल का प्रिंसिपल बहुत खराब है। उसने गरीब बच्चों से बहुत महँगी फ़ीस लूटी है। सिर्फ़ इसी बात का विरोध करने पर उसने हमें स्कूल से निकाल दिया। लेकिन हम अभी बच्चों को पढ़ाते रहेंगे।
हाँ अमन सर, पर कहाँ? कोई स्कूल कोई जगह तो होनी चाहिए हमारे बच्चे हमसे ही पढ़ेंगे ना।
हाँ हाँ मैम हम सारे बच्चे आपके पास आ गए हैं आपसे ही पढ़ेंगे पर कोई स्कूल तो देखो।
बच्चों आज तुम अपने घर जाओ, जैसे ही कोई स्कूल मिलेगा मैं तुम्हें बुला लूँगी।
रोशनी और अमन स्कूल की बातें करने एजुकेशन मिनिस्टर के पास पहुँच जाते हैं।
नमस्कार, हमारी एक समस्या है। हम बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं फ्री में, पर हमारे पास कोई स्कूल पढ़ाने की जगह नहीं है। आप उसका इंतज़ाम कर देते और बुक्स का तो बेहतर होता।
हाँ सर, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो पैसे नहीं दे सकते, पर हम उन्हें पढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, आप सब चिंता मत कीजिए। यहाँ पास में ही एक स्कूल है जो काफ़ी समय से बंद पड़ा है। आप उधर पढ़ा सकते हैं। ये लीजिए चाबी।
शुक्रिया सर।
ये बोलते ही स्कूल में जाकर स्कूल की सफ़ाई करने लगते हैं और बच्चों को पढ़ाना शुरू करते हैं। वहीं मंत्री का असिस्टेंट बोलता है, सर, आपने उन दोनों को स्कूल क्यों दे दिया? इतना बड़ा। <laughs> अरे पागल है, बेकार स्कूल था इसलिए दे दिया। कमज़ोर दीवारें हैं, कभी भी गिर सकती है। अच्छा है मर जाएँगे, फिर पढ़ाते रहेंगे भूत बनकर। सारा पढ़ाने का शौक पूरा हो जाएगा। <laughs> अरे वाह सर, आपने उनको क्या बेवकूफ़ बनाया।
वहीं दोनों टीचर मिलकर बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं। अचानक से भूकंप आता है जिसमें वो सब मर जाते हैं और वो भूत और चुड़ैल बनकर बच्चों को पढ़ाने लगते हैं।
हे भगवान, ये हमारे साथ क्या हो गया? इतनी कमज़ोर दीवारें, वो मंत्री जानता था, उसने फिर भी हमें नहीं बताया, हम उसे छोड़ेंगे नहीं।
हाँ।
मैम, आप वापस आकर पढ़ाओगे ना हमें?
हाँ बच्चों, जब तक तुम पढ़ते रहो।
ये बोलने के बाद भूत और चुड़ैल मिलकर मंत्री और उसके असिस्टेंट को मार देते हैं। वो वापस आकर स्कूल में बच्चों को पढ़ाने लगते हैं।
बस उस दिन से आज तक हम इस स्कूल को दोबारा बनाकर भूतिया बच्चों और इंसानी बच्चों को पकड़कर पढ़ा रहे हैं।
मैम, अब हम समझ गए आप क्यों हमें डांटती थी। अब हम सब मन लगाकर पढ़ेंगे।
हाँ बच्चों।
उस दिन से भूत और चुड़ैल सारे बच्चों को प्यार से पढ़ाते हैं और बच्चे भी बहुत प्यार से पढ़ते हैं और चुड़ैल के साथ मस्ती करते हैं और एग्ज़ाम के बाद बहुत अच्छा रिज़ल्ट लाते हैं, जिससे उन दोनों की आँखों में आँसू आ जाते हैं और उस स्कूल में आज भी bhootiya_teacher और भी बच्चों को पढ़ाया करते थे।